अगर आप किसी एक देश के भक्त बनकर बैठ गए हैं, चाहे वो अमेरिका हो या रूस, तो आज आपको आँखें खोलने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि ये खबर आपको बता देगी कि कैसे देश अपने हितों के लिए, अपने फ़ायदे के लिए अपने फ्रेंडली कंट्रीज़ की यानी कि दोस्त देशों को भी चोट पहुँचाने से पीछे नहीं हटते। क्या है खबर, खुद अपनी स्क्रीन पर देख लीजिए। रिपोर्ट निकलकर सामने आई है कि ईरान ने भारतीय हथियारों का रास्ता रोका है और ये सब कुछ हुआ है रूस के कहने पर। ये बात मैं नहीं कह रहा हूं, ये बात कही है अर्मेनिया की एक सांसद ने, जो कि सरकार से जुड़ी हुई है। और यहां पर किन हथियारों को रोकने की बात हुई है, दरअसल ये भारत के ATAGS है, यानी कि advance towed artillery gun system. दरअसल ये भारत का स्वदेशी यानी कि हमारे द्वारा खुद का बनाया गया एक प्रकार का होवित्जर है, यानी कि एक तोप है। और ये जो तोपें हैं ये अर्मेनिया ने हमसे खरीदी थी अब से कुछ महीने पहले। उन्हीं हथियारों को यानी कि इन्हीं तोपों को हम ईरान के जरिए अर्मेनिया तक पहुंचा रहे थे। ईरान के जरिए क्यों? क्योंकि अर्मेनिया एक ऐसा देश है जो कि एक लैंड लॉक कंट्री है, यानी कि चारों तरफ जमीन से घिरा हुआ है, समुद्र का रास्ता इनके पास नहीं है। और उससे भी ज़्यादा परेशानी की बात यह है कि इस देश के दो तरफ इनके दुश्मन देश हैं, एक तरफ है तुर्की, दूसरी तरफ है अजरबैजान। और ये दोनों देश अर्मेनिया के लिए वैसे ही हैं जैसे कि हमारे लिए चीन और पाकिस्तान। ये दोनों देश मिलकर इस छोटे से देश अर्मेनिया को ख़त्म करना चाहते हैं और पिछले तीन साल में दो युद्ध भी हो चुके हैं अर्मेनिया के साथ इन दोनों देशों के। और इन दो युद्धों के दौरान अर्मेनिया की सेना में मौजूद सैकड़ों की संख्या में जो तोपें थी वो नष्ट हो चुकी थी। इसीलिए अर्मेनिया इन तोपों को रिप्लेस करना चाहता था जल्द से जल्द, क्योंकि युद्ध की संभावना अब भी बनी हुई है। अजरबैजान और तुर्की मिलकर कभी भी अर्मेनिया पर अटैक कर सकते हैं। इसीलिए अर्मेनिया ये चाहता था कि जल्द से जल्द नई तोपें खरीदी जाएं, लेकिन ये लोग रूस की मदद नहीं लेना चाहते थे, ना ही रूस से किसी प्रकार का हथियार खरीदना चाहते थे। वो इसलिए क्योंकि रूस इनके लिए बड़ा ही धोखेबाज साबित हुआ है। वो इसलिए क्योंकि दोनों ही युद्ध के दौरान पिछले तीन सालों में रूस ने बार बार कसम खाई थी कि हम अर्मेनिया की मदद को सामने आएंगे। यहां तक कि लिखित में इन्होंने ट्रीटी साइन कर रखी है अर्मेनिया के साथ कि अगर किसी ने आप पर अटैक किया तो वो अटैक रूस पर माना जाएगा और रूस आपके साथ युद्ध के मैदान में उतरेगा। लेकिन रूस ने क्या किया, दोनों ही युद्ध में अर्मेनिया को धोखा दिया और अर्मेनिया का साथ देना तो छोड़िए, इनके दुश्मनों के साथ यानी कि तुर्की और अजरबैजान के साथ जा मिला। इस धोखेबाजी का परिणाम यह हुआ कि इन दोनों युद्धों में पिछले तीन साल के दौरान कई किलोमीटर की इनकी जो ज़मीनें थी वो अजरबैजान ने छीन ली थी और अभी और ज़मीनें छीनना चाहते हैं। इसीलिए ये जो रूस के हथियार थे, खासकर कि रूस की तोपें, ये नहीं खरीदना चाहते थे और इसीलिए इन्होंने भारत की शरण ली। और भारत ने भी इनकी मदद करने की ठानी, क्योंकि इनका दुश्मन तुर्की है और भारत का भी, तो इसीलिए भारत ने इन्हें दोस्त बनाया और ATAGS यानी कि ये नई अपनी स्वदेशी निर्मित होवित्जर तोपें अर्मेनिया को बेचनी शुरू कर दी। लेकिन सवाल था कि अर्मेनिया तक ये तोपें पहुंचाई कैसे जाएं, क्योंकि अर्मेनिया तो चारों तरफ दुश्मनों से घिरा है। इसीलिए मदद ली गई ईरान की, क्योंकि ईरान के साथ इनकी सीमा लगती है और ईरान के साथ इनके संबंध भी ठीक है, इसलिए भारत ने ईरान के जरिए ये तोपें पहुंचानी शुरू कर दी अर्मेनिया को। अब पिछले कुछ महीनों में सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन अब रिपोर्ट निकलकर सामने ये आई है अर्मेनिया से कि इन ATAGS की जो सप्लाई है उसमें अब ईरान अड़ंगा लगा रहा है, उन्हें रोकने की कोशिश कर रहा है और ये सब कुछ किया जा रहा है रूस के कहने पर। जैसा कि आप स्क्रीन पर आर्टिकल देख भी सकते हैं, इस आर्टिकल में साफ बताया गया है कि अर्मेनिया की जो एक लॉ मेकर है उसने ये बयान दिया है कि रूस के कहने पर जो ईरान है वो भारतीय हथियारों को अर्मेनिया तक नहीं पहुंचने दे रहा, इनकी सप्लाई में अड़ंगा लगा रहा है और ये सब कुछ किया जा रहा है रूस के दबाव में। और जैसा कि आप स्क्रीन पर एक बार फिर से देखिए आर्टिकल, इसमें साफ बताया गया है कि अर्मेनिया की सांसद के इस आरोप पर जब ईरान के एक एम्बेसडर से सवाल पूछा गया तो उन्होंने जवाब देने से इनकार कर दिया और इस पर कोई भी जवाब नहीं दिया। बस ये कह दिया कि हम चाहते हैं कि अर्मेनिया एक ताकतवर देश बने, लेकिन जब पूछा गया कि आप सप्लाई में अड़ंगा क्यों लगा रहे हैं तो इस पर उन्होंने कोई भी जवाब नहीं दिया। लेकिन आपका सवाल होगा कि रूस ऐसा क्यों करेगा, रूस को इससे क्या फायदा, और अगर उसे करना ही होता तो उसने एक साल पहले क्यों नहीं किया, क्योंकि भारत तो ये ATAGS जो तोपें हैं ये तो एक साल से सप्लाई कर रहा है अर्मेनिया को, फिर अचानक से अड़ंगा क्यों लगाया जा रहा है? तो मैं आपको पूरी कहानी सुनाता हूं। देखिए, से एक साल पहले जब हमने अर्मेनिया को हथियार सप्लाई करने शुरू किए तो उस समय रूस को लगा कि ये थोड़ी बहुत मात्रा में खरीद रहे हैं, एंड में तो इन्हें रूस के पास ही आना पड़ेगा, खास करके एडवांस हथियारों के लिए। अगर ये भारत से तोपें वगैरह खरीदते हैं तो खरीदने दो, 100-200 मिलियन भारत भी कमा लेगा, हमें इससे नुकसान नहीं होगा। लेकिन अब से कुछ महीने पहले अर्मेनिया के प्राइम मिनिस्टर ने यह बयान दिया खुले में कि अब हम रूसी हथियार बिल्कुल नहीं खरीदेंगे और अब हम हथियार सिर्फ और सिर्फ भारत फ्रांस से ही खरीदेंगे। इन दोनों देशों से एडवांस हथियार हम लेंगे, क्योंकि रूस एक बहुत ही बड़ा धोखेबाज देश है, इसने हमारे देश को बार-बार धोखा दिया है। ये बयान उन्होंने ऑन रिकॉर्ड दिया है, आप चाहे तो जाकर देख सकते हैं। अब इस बयान के ठीक बाद अर्मेनिया ने ऐसा किया भी, उन्होंने भारत को और बड़ा ऑर्डर दिया ATAGS तोपों का, साथ ही भारत से पिनाका रॉकेट भी खरीद लिया। और अब रिपोर्ट आ रही है कि अर्मेनिया भारत से ब्रह्मोस मिसाइल खरीदने वाला है, यानी कि ये भारत से कुछ सौ मिलियन के नहीं बहुत सारे बिलियन डॉलर के हथियार खरीदने वाले हैं और खरीद रहे हैं, और भारत भी खुले दिल से इन्हें हथियार बेच रहा है। यहाँ तक कि रिपोर्ट आ रही है कि भारत तो इन्हें लोन पर भी हथियार देने को तैयार है, यानी कि हथियार ले लो, पैसे तो बाद में हम ले ही लेंगे। इसी बात से कहीं ना कहीं रूस को मिर्ची लगी है, क्योंकि अर्मेनिया का 100% हथियार मार्केट अकेला रूस खा जाता था, लेकिन पिछले डेढ़ सालों में भारत ने रूस का सफाया कर दिया है अर्मेनिया से।
अरबों डॉलर के हथियार बेचकर भारत मोटा मुनाफा कमा रहा है और भविष्य में भारत अर्मेनिया को और बड़े और खतरनाक हथियार देगा, क्योंकि हमें पैसा तो मिलेगा ही मोटा, क्योंकि अर्मेनिया ठीक ठाक अमीर देश है, कोई गरीब देश नहीं है। दूसरी बड़ी बात, अर्मेनिया को हथियार देकर हम काउंटर करेंगे अपने दुश्मनों को, खासकर कि तुर्की, जो आज की तारीख में पाकिस्तान और चीन के बाद हमारा तीसरे नंबर का दुश्मन है, हम उसे भी टारगेट करेंगे। यानी कि भारत के लिए अर्मेनिया के साथ हथियार की डील करना मतलब आम के आम गुठलियों के दाम। इसीलिए लगता है कि रूस अब भारत की हथियार सप्लाई इनडायरेक्टली रुकवाकर भारत को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन क्या ऐसा हो पाएगा? नहीं। दरअसल भारत के पास एक अल्टरनेटिव रूट है जॉर्जिया का। स्क्रीन पर आप देखिए, जो नीचे रेड कलर की लाइन मैंने बनाई है, ये है ईरान का रास्ता, यानी कि ईरान से अर्मेनिया जाने का ये रास्ता है। लेकिन ठीक ऊपर मैंने एक ब्लू कलर की लाइन बनाई है, ये है जॉर्जिया वाला रास्ता, यानी कि आप जॉर्जिया के जरिए आसानी से अर्मेनिया तक पहुंच सकते हैं। यानी कि भारत के पास अल्टरनेटिव रूट मौजूद है और भारत इसका इस्तेमाल बड़ी आसानी से कर सकता है, क्योंकि जॉर्जिया बहुत ही ज़्यादा एंटी रशिया देश है। बड़ी आसानी से भारत जॉर्जिया का इस्तेमाल करके अपने हथियार पहुंचा देगा अर्मेनिया तक, हमें कोई भी इशू नहीं आने वाला। हालांकि देखने वाली बात यह है कि रूस अपने इन आरोपों पर क्या बयान देता है।